चलिए स्टूडेंट्स, हम लोग क्वेश्चन नंबर इलेवन को सॉल्व करने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन कह रहा है किसी कार के दो वाइपर हैं। आप लोग कार के वाइपर देखते होंगे, जो कार के आ, कार होता है, कार के आगे उसके शीशे पर वाइपर्स लगे होते हैं, वही वाइपर्स हैं। परस्पर कभी आच्छादित नहीं करते, यानी कि इनके जो क्षेत्रफल हैं या फिर वाइपर्स कभी एक दूसरे को काटते नहीं हैं, आच्छादित नहीं होते हैं। प्रत्येक वाइपर की पत्ती की लंबाई 25 सेंटीमीटर है और 115 डिग्री के कोण तक घूमकर सफाई कर सकता है। पत्तियों की प्रत्येक बुहार के साथ जितना क्षेत्रफल साफ होता है वह ज्ञात करना है। तो चलिए हम लोग निकालते हैं। चलिए हम लोग देखते हैं। देखिए ये समझिए कार क्या है, ये कार का क्या है, वाइपर है। इस तरीके से कार का वाइपर है। तो समझिए ये वो पत्ती हो गई, वाइपर की पत्ती हो गई, और एक कुछ इस तरीके से समझिए इसका क्या हो गया, सेंटर हो गया। इस यहाँ पर पेंच लगा होता है, पिंच लगा होता है जहाँ से वाइपर घूमता है, समझिए। और दिया क्या है, ये जो पत्ती है, ये जो पत्ती है इसकी लेंथ कितनी दे रहा है, 25 सेंटीमीटर दे रहा है, 25 सेंटीमीटर है। तो राइट कर लीजिए, लेंथ कितना है, 25 सेंटीमीटर है। देखिए अब ये इस पिंच के सहारे ऐसे ऐसे रोटेट करती है, देखिए ऐसे ऐसे घूमेगी, ऐसे ऐसे घूम रही है, ऐसे देखिए ऐसे है, और ये इस तरीके से ऐसे ऐसे घूम सकती है, यहाँ तक आएगी, फिर ऐसे घूमेगी, फिर ऐसे यहाँ तक आएगी, और इस तरह से ऐसे घूमते घूमने पर देखिए ये जो इसका एरिया है कुछ यहाँ तक आता है, ऐसे एक दूसरे को काटता नहीं, ऐसे आता है। और दूसरे वाला का होगा ऐसे, यहाँ से ऐसे होगा, देखिए काटेगा नहीं, आपस में इसके जो एरिया है दूसरे को नहीं काटेंगे। तो इस तरीके से देखिए, और कितने डिग्री पर घूम सकता है, 115 डिग्री पर घूम सकता है। देखिए ऐसे घूम करके यहाँ आएगा, फिर ऐसे घूम करके इस तरीके से आएगा, ऐसे ऐसे घूम रहा है ना, ऐसे घूम रहा है, इस तरीके से आएगा, और इसमें भी ये ऐसे घूम करके इस तरीके से आएगा। तो समझिए ऐसे समझिए यहाँ से घूमना शुरू कर रहा है, ऐसे यहाँ तक आया, फिर ऐसे यहाँ होगा, तो कुछ इस तरीके से किसी पोजीशन पर यहाँ तक आया। ये सिर्फ ऐसे ही ऐसे ही घूम सकता है, ऐसे ऐसे घूम रहा है, ऐसे ऐसे घूम रहा है। तो हम इसको मान ले रहे हैं इसका जो सेंट्रल एंगल है कितना है, यही तो इसका सेंट्रल एंगल है, और इसका जो सेंट्रल एंगल है कितना दिया है, 115 डिग्री। तो इसी तरीके से ये भी इतने ही एरिया को साफ कर सक रहा है, कर, कर ले रहा है, ऐसे इतने एरिया को साफ कर रहा है। ये कुछ यहाँ पर होगा, चलिए हम मान करके चल रहे हैं। तो ये कितना है, ए भी है 115 डिग्री, 115 डिग्री है, यानी कि यहाँ से हमको क्या मिल गया, यहाँ से हमें क्या मिल गया, यहाँ पे दिया जो पत्ती है, पत्ती की लंबाई कितनी है, 25 सेंटीमीटर। जो पत्ती है वो किस तरह वर्क करेगी, त्रिज्या का। तो पत्ती की जो लंबाई है वो बराबर होगी किसके, पत्ती की लंबाई बराबर होगी त्रिज्या की, उसकी त्रिज्या हो जाएगी वही आर। तो कितना है, 25 सेंटीमीटर। और जो थीटा है, थीटा कितना दिया है, 115 डिग्री। तो एरिया क्या हो जाएगा, क्षेत्रफल क्या हो जाएगा। तो जो वाइपर साफ कर रहा है, देखिए वाइपर कितनी दूर तक साफ करेगा, कुछ इस तरीके से ऐसे ऐसे रोटेट करेगा, ऐसे रोट कर, रोटेट करेगा, देखिए ऐसे रोटेट करके इतना एरिया साफ कर रहा है। तो हमें ये एरिया निकालना है। तो ये जो एरिया होगा, जितनी दूर में सफाई कर रहा है, किसके बराबर होगा, किसके क्षेत्रफल के बराबर होगा, त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल के बराबर होगा। इसको आप समझिए, त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल के बराबर होगा। तो वाइपर द्वारा साफ किया जाने वाला जो क्षेत्रफल होगा, साफ किया जाने वाला क्षेत्रफल किसके बराबर होगा, त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल के बराबर हो जाएगा, त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल के बराबर हो जाएगा। और जो त्रिज्यखंड होता है, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल क्या होता है, pi r square theta upon three sixty degree. और यहाँ से देखिए क्या हो जाएगा, पाई का वैल्यू रखिए बाईस बटे सात, आर कितना है ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, तो आर का स्क्वायर कर दीजिए ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर का स्क्वायर। और थीटा कितना है वन हंड्रेड फिफ्टीन डिग्री, एक सौ पंद्रह degree upon three sixty degree. तो चलिए इसको काटिए, पाँच से काटते हैं, पाँच दूनी दस, एक ग्यारह, पाँच तिहाई पंद्रह, इसको पाँच से काटिए, पाँच सत पैंतीस, एक छत्तीस, पाँच दूनी दस। तो लिख लीजिए हल करके, इज इक्वल टू हो जाएगा बाईस बटे सात गुणे पच्चीस का स्क्वायर। तो इसको लिख लीजिए पच्चीस गुणे पच्चीस गुणे और तेईस, और ये जो बटे में सात है वो नीचे चला आएगा गुणे बहत्तर। तो कैंसिल करिए, देखिए इसको काटिए दो से, यहाँ पे आ जाएगा थर्टी सिक्स, इसको काटिए तो यहाँ पे आ जाएगा इलेवन। तो अब इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, पच्चीस को पच्चीस से मल्टीप्लाई करेंगे छः सौ पच्चीस आ जाएगा, और तेईस को ग्यारह से मल्टीप्लाई करिए, तेईस एक के तेईस के तीन हासिल दो, और तेईस एक के तेईस और दो पच्चीस, बटे कितना हो जाएगा छत्तीस गुणे सात।
चलिए इसको हल करते हैं। यहाँ पर देखिए इसको मल्टीप्लाई करिए, तो इसको हम लिखते हैं, तो मल्टीप्लाई यहाँ पे कर लेते हैं, 625 गुणे 253 करिए, मल्टीप्लाई करिए, तीन पचे पंद्रह के पाँच हासिल एक, तीन दूनी छः एक सात, तीन छः अठारह, फिर पाँच पचे पच्चीस के पाँच हासिल दो, पाँच दूनी दस दो बारह के दो हासिल एक, पाँच छः तीस एक इकतीस, फिर दो से मल्टीप्लाई करिए, दो पंचे दस के शून्य हासिल एक, दो दूनी चार एक पाँच, दो छंग बारह, ऐड कर लीजिए पाँच सात पाँच बारह के दो हासिल एक, आठ एक नौ दो ग्यारह के एक हासिल एक, एक एक दो एक तीन पाँच आठ तीन दो पाँच एक। तो पंद्रह इक्यासी पच्चीस लिखिए, पंद्रह इक्यासी पच्चीस अपॉन में क्या हो जाएगा छत्तीस गुणे सात, तो सात छंग बयालीस के दो हासिल चार, सात छंग बयालीस के दो हासिल चार, सात त्रिक इक्कीस चार पच्चीस, टू फिफ्टी टू। तो देखिए यहाँ पर मल्टीप्लाई करने के बाद कितना आया, पंद्रह अट्ठारह पच्चीस अपान दो सौ बावन। एक कितना क्षेत्रफल आया है, एक क्षेत्रफल आया है जो वाइपर थे, जैसे एक वाइपर के द्वारा कितना एरिया साफ किया जा रहा है, इतना एरिया साफ किया जा रहा है, तो दो वाइपर हैं, तो दो वाइपर के द्वारा कितने एरिया साफ किया जाएगा, चलिए हम लोग देखते हैं। दोनों वाइपर द्वारा साफ किया गया क्षेत्रफल हम लोग निकालते हैं। दोनों वाइपर द्वारा साफ किया गया क्षेत्रफल क्या होगा, साफ किया गया क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा, देखिए एक वाइपर द्वारा इतना हो रहा है, दो वाइपर द्वारा दो गुणे इतना हो जाएगा दो सौ बावन। तो कैंसिल करिए, दो एक के दो, दो दूनी चार एक पाँच, दो छंग बारह, तो कितना आ गया पंद्रह अट्ठारह पच्चीस बटे एक सौ छब्बीस सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यहाँ पर देखिए ए वाला वाइपर कितना साफ कर रहा है, पंद्रह अट्ठारह पच्चीस बटे दो सौ बावन, ए वाला भी उतना ही साफ कर रहा है, तो दोनों को मिला देंगे, यानी कि दोनों के द्वारा जो साफ किया गया क्षेत्रफल होगा वो कितना आ जाएगा, पंद्रह अट्ठारह पच्चीस बटे एक सौ छब्बीस। तो इस तरीके से हमने गाइज इस क्वेश्चन को सॉल्व किया।